दोस्तो आज मैं आपके लिए बहुती चवर्दस वीडियो लेकर आया, रोज सुबह नहाने से पहले बोले ये शक्ति-शाली मंत्र, दुनिया होगी कदमों में, जैसा चाहोगे वैसा ही होगा, जै बजरंग बली दोस्त, आपका हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है, दोस् रिव्स एक बाधाओन को दूर करता है, बलकि हर प्रकार की दिश्मन को भी सांत करता है. इसलिए लक्ष्मी जी को भी प्रसंद करने में आपको शायता मिलती है और लक्षमी जी की विशेश करपा आपको प्राप्त होती है और सुख सम्रदी धड़तरब से आकर्षित होने लगती है लेकिन किस प्रकार और कैसे आपको यह मंत्र करना है आपको अच्छी तरह से समझ करें दोस्तों आपको इस पावन और पवित्र मंत्र का प्रयोग करना चाहिए जिस तरीके से आज हम आपको बताने वाले हैं उस तरीके से यह आपको प्रयोग करना चाहिए काफी लोगों के जीवन में बहुत ही ज्यादा नेगेटिविटी होती है जिसकी वजह से उनके दिमाग में हमेशा गलत ख्याल और नेगेटिव विचार आने लगते है कुछ चीज पहले से तो बिगड़ी होती है और आप उन्हें अपनी नेगेटिव विचारों से और भी ज्यादा दिगाड़ लेते हैं तो इसलिए उसको कभी भी आप नेगेटिविटी से ना सूच करके जो चीजे हम आपको बता रहे हैं आप उन्हें जरूर करें जिससे आपके जीवन में सफलताएं आपको और आपकी मनो कामना भी पूरी हो सकती है तो दोस्तों आपको ये मंत्र रोज सुबह के समय नहाने से पहले जाब करना है अपने बैड़ पर बैठे हुए भी आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं जब भी आपकी आँख फुलती है होती है और काफी लोगों की आदत होती है कि उठते ही सबसे पहले आईना देखने लगते हैं तो उने बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहिए इससे बहुत ज़्यादा लड़ाई घर में बढ़ने लगती है और आपके विचारों और खयालों मेंसा ही नेगेटिविटी अप कि उत्ते ही सर्फ आपको अपने दोनों हाथ की हतेलियों को देखना चाहिए अपने दोनों हाथों को मिलाकर हतेली की देखाव को देखा करें उसके बाद अपने फेस पर इन हतेलियों से एक रगड़ दें किसी प्रकार बस आपको रोज उठने की आदत बनानी चाहिए दो इस प्रकार है उग्रम, वीरम, महाविष्णुम, बलब, सर्वतोशी मुखी, चंद्रमा, इस प्रकार दोस्तों आपको यह मंतर का चाप करना है, यह मंतर लिख करके एक कागज पर रख ले, अपने तकीये के नीचे अगर आप यह रख ले तो और भी आपके लिए अच्छा ह होगा, दोस्तों अगर आपको यह मंतर याद नहीं रह पाता है, तो आप एक कागज पर लिख करके इसे अपने तकीये के नीचे भी रख सकते हैं, ताकि सुबह उठते ही आप इस मंतर का चाप कर सके, लेकिन दोस्तों तीन-चार दिन पहले से ही यह आपको बहुत अची त करते हैं, तो भी आपके लिए बहुत फाइदे मंद हैं, आप बैड़ पर बैटे हुए इस मंतर को पढ़ ले, अपने दिन की शुरुवात किसी मंतर से करें, और कुछ देखें किस प्रकार यह मंतर आपको बहुत जादा सफलता दिलाता है, सभी प्रकार की बाधाएं इस म समाप्त होकर के हर तरब से सुख और समर्दी आकरशित होने लगती है, जो भी चीजें आप करना चाहते हैं, या मनो कामना है, तो इस मंतर से जरूर ही वह पूरी हो जाती हैं, आपको कोई भी चीज आसाने से परेशान नहीं कर पाती है, कोई भी नेगेटिव खयात, विच परेशान नहीं हो पाता है, और इस मंतर से आपको वह ओप्शन भी मिलते हैं, इसलिए आपको जरूर ही इस मंतर का सुख उठते ही चाप करना चाहिए, और फिर देखें आपका जीवन और भागे बदलना किस परकार से शुरू हो जाता है, इस मंतर के बहुत ही ज़्यादा गजब के फायदे हैं, जो आपको हर रोज मिलनी लगते हैं, रोज इस प्रकार मंतर का जाप करने से आपके सबी बाधाएं दूर हो जाती हैं, और आपके कारव में आपको सबलता मिलनी लगती है, इसका प्रयोग करें, दोस्तों, आशा करता हो कि आपको हमारी जानकारी प पूछ सकते हैं हम आपको हर एक सवाल का विशेश तोर पर आप घर समस्या का समाधान करने के लिए तक पर है तो दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भोले जैब बजनक वली अवशे लिखें हम आपकी साहिता करेंगे आप हमारे के लिए देजाता दन्यवाद कमेंट में लिखें जैब बजरक्पन आप अ झाल